हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल की एक और नई वीडियो में। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों OMPL की तरफ से, ONGC Mangalore petrochemical limited की तरफ से, जिसमें कि आप सभी भारतीय इंडिया की किसी भी स्टेट से आते हैं तो यहाँ पे आप जो है वो ऑनलाइन अप्लाई जो है वो कर सकते हैं अप्रेंटिसशिप के पोस्ट के लिए। सिलेक्शन होने पर टेन थाउजेंड पर मंथ जो है आपको स्टाइपेंड मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों इस रिक्रूटमेंट की खास बात यह है कि यहाँ पे आप फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि अप्रेंटिसशिप की रिक्रूटमेंट है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है एक साल या उससे ज़्यादा साल का, आप बिल्कुल अप्लाई नहीं कर सकते हैं। यानी कि ये रिक्रूटमेंट सिर्फ और सिर्फ फ्रेशर्स कैंडिडेट के लिए है और ना ही किसी तरह की आपको फीस देने की ज़रूरत है, ना ही किसी तरह का जो है वो एग्ज़ाम वगैरह कंडक्ट किया जाएगा। तो अगर आपकी सिलेक्शन होती है तो वह डायरेक्ट बेसिस पे जो है वो होगी, मेरिट बेसिस पे होगी। आपने कितने मार्क्स जो है वो ऑब्टेन करे हैं अपने एकेडमिक करियर में, उस पर डिपेंड रहेगा कि आपकी सिलेक्शन होती है या नहीं होती है। तो ज़रूर इसके लिए आवेदन कीजिएगा अगर आप एलिजिबल होते हैं तो। पहले भी मैं दो तीन वीडियोस बना चुका हूँ इसी वीक, जिसमें कि अप्रेंटिसशिप के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। दोबारा से एक और अप्रेंटिसशिप की रिक्रूटमेंट है क्योंकि यही रिक्रूटमेंट निकल रही है। बाकी अगर आप और ज़्यादा Job Update चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पे तो आपको मिलेंगे ही। हमारा चैनल विजिट करिए, वहाँ पे भी आपको काफ़ी सारी Job Update मिल जाएंगी, जो कि काफ़ी रिक्रूटमेंट जिसमें रेगुलर जॉब की है, वहाँ पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इस रिक्रूटमेंट के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि नोटिफिकेशन में क्या-क्या जो है वो लिखा गया है। तो सबसे पहले बता देता हूँ इंपॉर्टेंट डेट्स। तो दो बारह से आवेदन शुरू है, एक एक दो हज़ार इक्कीस तक चलेंगे, यानी कि एक जनवरी तक जो है ये रिक्रूटमेंट चलने वाली है। ग्रेजुएट और टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए रिक्रूटमेंट है। उसके अलावा दोस्तों 2018, 19 और 20 बैच वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। जो लोग अपेयरिंग है अभी वो लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों बात करें डिसिप्लिन की, तो अगर आप जो है वो बीई बीटेक हैं तो chemical, electrical, electrical and communication, electronics and communication माफ़ कीजिएगा, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक, उसके बाद इंस्ट्रूमेंटेशन वाले, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन वाले, मैकेनिकल वाले बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आपने बीई बीटेक करी हुई है बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। टेन थाउजेंड पर मंथ आपको स्टाइपेंड जो है वो उनकी तरफ से दिया जाएगा और बारह मंथ का ये ट्रेनिंग पीरियड रहता है। उसके बाद आपको अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट दिया जाता है एक तरह से, जो कि आप एज ए एक्सपीरियंस भी आप जो है वो काउंट करवा सकते हैं आने वाली किसी भी रिक्रूटमेंट में। Chemical, electrical, electrical and electronics और मैकेनिकल में अगर आपने डिप्लोमा करा हुआ है तो टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। आठ हज़ार पर मंथ आपको स्टाइपेंड मिलेगा। यहाँ पे वैकेंसी थोड़ी कम है, चार, तीन और एक, आठ वैकेंसीज हैं जिनके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। बाकी और भी मैंने अब जो है वो वीडियोस बनाई हैं जिसमें कि ज़्यादा रिक्रूटमेंट है। बाकी आप देख लीजिए, अगर आपका घर जो है यहाँ पे इस प्लांट के पास है या आपकी दूरी कम पड़ती है तो आप इसके लिए आवेदन कीजिएगा। 2018, 19, 20 ये मैंने बता दिया है। उसके अलावा जिन लोगों के पास जो है अभी तक रिजल्ट नहीं है, उनके पास मार्कशीट नहीं है, वो बिल्कुल भी एलिजिबल नहीं है। फाइनल ईयर वाले एलिजिबल नहीं है। किसी तरह का अगर आपने एक साल या एक साल से ज़्यादा का वर्क एक्सपीरियंस ले रखा है फिर भी आप जो है वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं। 55% मार्क्स आपके कम से कम जो है वो होने चाहिए। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड करा जाएगा कैंडिडेट को कि कितने परसेंटेज मार्क्स उन्होंने जो है वो ऑब्टेन करे हैं अपनी क्वालिफिकेशन में, इंजीनियरिंग में, डिप्लोमा में, अगर आपके मार्क्स अच्छे हैं तो ये रिक्रूटमेंट आपकी हो सकती है, आप इस रिक्रूटमेंट में ज़रूर जो है वो अप्लाई करिएगा। शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को जो है आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट जो होते हैं आपके वो सारे सबमिट करवाने पड़ेंगे सात दिन के अंदर, नहीं तो दूसरों को मौका वो लोग दे देंगे। यानी कि मेरिट लिस्ट जो निकाली जाएगी उसमें आपको टाइम दिया जाएगा सात दिन के अंदर आपको जो आपके डॉक्यूमेंट है उनको वेरीफाई कर जो है वो करवाना पड़ेगा। अगर नहीं करवा पाते हैं तो आपकी जो सदस्यता है, जो एप्लीकेशन है उसको रद्द कर दिया जाएगा और आपकी जगह जो उससे नीचे वाला जो कैंडिडेट होगा उसको जो है वो मौका दे दिया जाएगा। उसके अलावा दोस्तों जो है अगर आपको कुछ पूछना है तो आप इस ईमेल पे उनसे जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं, इसकी जानकारी यहाँ पे दी गई है। उसके अलावा दोस्तों बात करें यहाँ पे अप्लाई करने के लिए लिंक यहाँ पे अलग से जो है वो दिया है, बाकी मैं आपको लिंक अलग से जो है वो डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप ये कर सकते हैं और वेबसाइट के ऊपर मैंने ये जानकारी कल ही दे दी थी। उसके अलावा दोस्तों फिर से इंपॉर्टेंट डेट्स, दो बारह से आवेदन शुरू, एक जनवरी तक चलेंगे और यही लिखा गया उनकी नोटिफिकेशन में। और कुछ खास जो है हम लोगों ने फिलहाल रीड नहीं कराए, बाकी अगर आपको कुछ नजर आता है तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, बाकी लोगों की हेल्प हो जाएगी। So thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड अगर आपके कुछ क्वेश्चन हैं आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और ज़्यादा Job Update के लिए आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं और मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए।